नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे मार्क्सवाद की प्रमुख विशेषताएँ, अर्थात मार्क्सवादी विचारधारा की प्रमुख विशेषताएँ लिखिए। से संबंधित प्रश्न कॉलेज की परीक्षाओं में पूछा जाता है और दोस्तों, मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में जो हिंदी सब्जेक्ट है उसमें भी आपको ये याद होना चाहिए आखिर मार्क्सवाद क्या है, क्योंकि आधुनिक काल का प्रगतिवाद मार्क्सवाद पर ही चलता है। पहला हम देखते हैं, मार्क्सवाद पूंजीवाद के विरुद्ध एक प्रतिक्रिया है। जो मार्क्सवादी विचारधारा है दोस्तों, ये जो अमीर लोग हैं, ठीक है ना, जो गरीबों के द्वारा कमाई हुई रकम को अपनी तिजोरियों में भर लेते हैं, उसके विरुद्ध एक प्रतिक्रिया है। दूसरा है, मार्क्सवाद पूंजीवादी व्यवस्था को समाप्त करने के लिए हिंसात्मक साधनों का प्रयोग करता है। यानी जो मार्क्सवादी विचारधारा के लोग हैं, ये पूंजीवादी व्यवस्था को खत्म करना चाहते हैं, यानी कि जो अमीर है वो अमीर होते जा रहे हैं, जो मशीन जो मशीन है वो सिर्फ एक पूंजीवाद के हाथों में है, गरीब तो सिर्फ आसमान की ओर टकटकी लगाकर देखता रहता है, पुनर्जन्म की ओर टकटकी लगाकर देखता था कि अगले जन्म में सुख आएगा, अगले जन्म में सुख आएगा, ठीक है ना। जो कार है, जो मशीनें हैं, जो ट्रक है, जो एरोप्लेन है, इन सबके विधाता कौन बने, बने हैं? पूंजीवाद। तो इनकी हत्या करके ही हम मुक्ति पा सकते हैं, इनका दमन करके ही हम इस गरीबी से मुक्ति पा सकते हैं, ऐसा मार्क्सवादी सिद्धांत के लोग कहते हैं। तीसरा है, मार्क्सवाद प्रजातांत्रिक संस्था को पूंजीपतियों की संस्था मानते हैं। आज आपने देखा होगा दोस्तों, जो ये बीजेपी है, कांग्रेस है, आप पार्टी पार्टी आप आप आए आम आदमी पार्टी है और शिरोमणि अकाली दल है, ये जितने भी दल हैं ये सब पूंजीपतियों की तो बनाई हुई संस्थाएँ हैं। इसमें ये जो छोटे छोटे अमीर लोग होते हैं, छोटे छोटे उनसे क्या लेते हैं, चंदा लेते हैं। क्या लेते हैं ये? चंदा। और चंदे के नाम पर एक चोला पहन लेते हैं, ये काय का, समाजवाद का, ठीक है ना, एक चोला पहन लेते हैं और चोले के आड़ में ये क्या बन जाते हैं, पूंजीपति बन जाते हैं। तो ये जो प्रजातांत्रिक संस्थाएँ हैं ये सब पूंजीपतियों की संस्थाएँ हैं जो उनके हितों के लिए और श्रमिकों के शोषण के लिए बनाई गई हैं। ये ऐसा मार्क्सवाद का कहना है। आज आप सरकारी संस्था को देखो, मेडिकल लाइन में देखो, गरीब बच्चों के लिए कोई सीट नहीं है, सब उसमें डोनेशन चलता है, ठीक है ना। कोई सी भी चीज़ देखो वहाँ पर पूंजीपतियों का कब्जा है, ठीक है ना। इसी प्रकार इन पूंजीपतियों ने पूरे समाज को बांट रखा है। अगर सामान्य वर्ग का व्यक्ति अगर वो गरीब है तो भी उसे डेढ़ सौ नंबर लाना है। अगर सामान्य वर्ग का व्यक्ति है, अगर वो गरीब है तो भी वो गरीबी रेखा का राशन कार्ड नहीं बनवा सकता है। अगर एक गरीब व्यक्ति है, अगर वो अमीर है तो तब भी उसके पास गरीबी रेखा का राशन कार्ड है। ये कैसी व्यवस्था है? तो ऐसी व्यवस्था पर कटाक्ष करता है मार्क्सवाद। चौथा है, मार्क्सवाद धर्म विरोधी भी है, यानी कि यह धर्म वर्म को नहीं मानता है तथा धर्म को मानव जाति के लिए अफीम कहा गया है कि पूंजीपति लोग राम के नाम पर, कृष्ण के नाम पर, अल्लाह के नाम पर, गुरु नानक के नाम पर, सबके नाम पर क्या करते हैं? बेहोशी ला देते हैं कि ये जो राम का नाम है ये अफीम है, ये कृष्ण का नाम है अफीम है, ये अल्लाह का नाम है ये अफीम है। इस अफीम की आड़ में मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे सब में क्या चल रहा है? एक भ्रष्टाचार चलता है। क्या चलता है? भ्रष्टाचार, ठीक है ना। और ये हमने आंखों से भी देखा है दोस्तों, जो पुराने जो तुलसीदास थे, सूरदास थे, मीराबाई थे, गुरु नानक थे, उनकी तो बात ही अलग थी, परंतु उनकी आड़ में जो आज संस्थाएं खुल रही हैं उनमें कहाँ ज्ञान की बातें हैं? उन्होंने कौन से महाकाव्य लिखे उन गुरुओं ने, उन्होंने कौन से खंड काव्य लिखे हैं? कुछ भी तो नहीं लिखा उन्होंने। तो ये धर्म मानव जाति के लिए अफीम है जिसे पूंजीपति गरीबों को सुंघाते हैं और उनसे पैसा लेते हैं, जिनके नशे में लोग ऊँघते हैं। पांचवा है, मार्क्सवाद अंतर्राष्ट्रीय साम्यवाद में विश्वास रखता है, यानी कि मार्क्सवाद समानता में विश्वास रखता है। और कौन सी समानता में? अंतर्राष्ट्रीय समानता में विश्वास रखता है। ये जो मार्क्सवाद है ये कहता है कि राम कृष्ण के भजनों में मत डूबिए, ठीक है ना, ये कव्वालियों में मत डूबिए, अल्लाहों की कव्वाली में इनमें मत डूबिए, अपने कर्म को सर्वोपरि करिए आप, यानी कर्म से जीतिए, यानी कर्म करो, ठीक है ना। यानी जो कृष्ण भगवान ने कहा है कर्म करो फल की चिंता मत करो, उस सिद्धांत पर चलता है। देखा होगा आपने दोस्तों रामायण, जो रामायण में राम जी हैं वो शुरू से लेकर आखिर तक गांधीवादी विचारधारा के रहते हैं, ठीक है ना। कौन सी विचारधारा के रहते हैं वो? गांधीवादी, यानी सत्य, ठीक है ना, धर्म, इनका आचरण करते हैं वो। लेकिन जब एक जगह वो भी मार्क्सवादी बन जाते हैं, जब वो समुद्र देव से लंका जाने का रास्ता मांगते हैं, परंतु समुद्र देव उन्हें रास्ता नहीं देते हैं, ठीक है ना, उन्हें रास्ता नहीं देते हैं, वो फिर भी उसकी क्या करते हैं, गांधीवाद के अनुसार उसकी उपासना करते हैं, शिव की पिंडी बनाकर क्या करते हैं, उनकी उपासना करते हैं, हे समुद्रदेव हमें रास्ता दे दो, हमें रास्ता दे दो, हमें रास्ता दे दो। परंतु समुद्रदेव नहीं मानते, तो अंत में उनके अंदर मार्क्सवाद आ जाता है। कौन सा वाद आ जाता है राम के अंदर? मार्क्सवाद। और क्रोधित होकर वो तीर उठा लेते हैं, किसके ऊपर? समुद्र। तो यहाँ पर समुद्र कौन हो गया? पूंजीपति, ठीक है ना। राम कौन हो गए? गरीब व्यक्ति, ठीक है ना। तो गरीबों को जब तक, गरीब जब तक हथियार नहीं उठाएंगे तब तक ये पूंजीपति नहीं झुकेंगे। आई बात समझ में आपको? मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।